गाजियाबाद के मोदी नगर में एक एक कर दर्जनों फैक्ट्रियां बंद हो चुकी हैं। उन्नीस सौ तिरासी से मोदी ग्रुप की फैक्ट्रियों के बंद होने का सिलसिला शुरू हुआ। कुछ फैक्ट्रियां घाटे में होने की वजह से बंद हुई तो कुछ फैक्ट्रियां पारिवारिक कलह के चलते। इन्हीं तमाम फैक्ट्रियों में Modi Steel Factory भी थी, जिसे उन्नीस सौ तिरानवे के जनवरी में अचानक बंद कर दिया गया। मजदूरों को कोई नोटिस नहीं मिला। जिस वक्त फैक्ट्री बंद की गई उस वक्त करीब चार हजार कर्मचारी काम करते थे। Modi Steel Factory को बंद हुए करीब अट्ठाईस साल हो चुके हैं, लेकिन सवाल यह है, क्या फैक्ट्री पूरी तरह से बंद है? और अगर हाँ, तो फिर फैक्ट्री में स्क्रैप निकालने से लेकर खाद बनाने का काम कैसे चल रहा है? कागजों में सिर्फ Modi Steel Factory सील है, हकीकत में आज भी फैक्ट्री के अंदर स्क्रैप निकालने का काम जारी है, जिसकी परमिशन नहीं है। local vocal की खुफिया टीम के स्टिंग ऑपरेशन में हमने आपको दिखाया था कि बंद पड़ी स्टील फैक्ट्री में स्क्रैप निकालने का काम अब तक चल रहा है। ऐसे में प्रशासन पर सवाल तो बनते ही हैं। सील स्टील फैक्ट्री में काम कैसे चल रहा है? क्या अब तक स्क्रैप निकालने का परमिशन है? जब फैक्ट्री सील है तो खाद बनाने का काम कैसे? सील स्टील फैक्ट्री में छह फैक्ट्रियां कैसे लग गईं? क्या स्टील फैक्ट्री की खाली जगह पर काम कर सकते हैं? स्टील फैक्ट्री में अधिकारी निरीक्षण करने जाते हैं? स्टील फैक्ट्री में काम की जानकारी है तो कार्रवाई क्यों नहीं? Modi Steel Factory से लगभग एक किलोमीटर की दूरी पर मोदी नगर थाना है। इस थाने में Modi Steel Factory को लेकर कई केस दर्ज हैं। बावजूद इसके Modi Steel Factory में पुलिस झांकने की जहमत तक नहीं उठाती। क्यों? ये सवाल हजारों मजदूर और किसान पिछले कई सालों से पूछ रहे हैं। गाजियाबाद के मोदी नगर से सुनील शर्मा की रिपोर्ट।